नम्सकार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में शाउमी 11 Lite NE 5G vs Vivo V21 5G का फूल डेप्थ कमपारूजन करने वाले हैं, इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो, Lite NE 5G में 6.32 इंच जबकी Vivo V21 5G में 6.28 इंच की लेंथ मिलती है जोकी Lite NE 5G से कम है विद्ध की बात करें तो, Lite NE 5G में 2.98 इंच जबकी Vivo V21 5G में 2.91 इंच की विद्ध मिलती है जोकी Lite NE 5G से कम है बात करें थिकनेस की तो, Lite NE 5G में 0.27 इंच जबकी Vivo V21 5G में 0.29 इंच की थिकनेस मिलती है जोकी Lite NE 5G से ज्यादा है अब बात करते हैं वेट की तो Light NE 5G में 158 ग्राम्स जबकि Vivo V21 5G में 176 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जो की Light NE 5G से ज़्यादा है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कमपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही AMOLED की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियो दोनों फोन में सेम ही 20 रेशियो 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो Light NE 5G में 6.55 इंचर्स जबकि Vivo V21 5G में 6.44 इंचर्स मिलती है डिस्प्ले रेजलूशन Light NE 5G में 1080 by 2400 और Vivo V21 5G में 1080 by 24004 मिलता है Screen to Body Ratio Light NE 5G में 85.25 प्रतिशत जबकि Vivo V21 5G में 84.9 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो Light NE 5G में 402 पिक्सेल प्रति इंच जबकि Vivo V21 5G में 409 प्रति इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशता है की जो की मुबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो लाइटनी 5G में 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की वाइड अंगल प्राइमरी कैमरा, अल्ट्रा वाइड अंगल कैमरा, टेलिफोटो माक्रो कैमरा देखने को मिलता है और वीवो वी 21 5G की बात करें तो इसमें भी हमें 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की वाइड अंगल प्राइमरी कैमरा, अल्ट्रा वाइड अंगल कैमरा, माक्रो कैमरा देखने को मिलता है बात करें विडियो कैमरा की तो दोनों फोन में 9 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं. अब बात करें फ्रिंट कैमरा यानि की सेल्फी कैमरा की तो Laitane 5G में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें की 4 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं, और Vivo V21 5G में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें 5 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं. अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं. Hardware में सबसे पहेले CPU जोकी speed के हिसाब से देखा जाये तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं. GPU की बात करें तो, Lite NE 5G में Adreno 642L जबकी Vivo V21 5G में Mali G57MC3 मिलता है. चिपसेट की बात करें तो, Lite NE 5G में Qualcomm Snapdragon 778G और, Vivo V21 5G में Mediatek Dimensity 800UMT 6853W मिलता है. बात करें RAM की तो, Lite NE 5G में दो variant देखने को मिलता है. जिसमें 6GB, 8GB की RAM मिलती है जबकी Vivo V21 5G में 2 variant देखने को मिलता है. जिसमें 8GB, 8GB RAM मिल जाती है. बात करें internal memory जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं वो, Lite NE 5G में 2 variant देखने को मिलता है. जिसमें 128GB 128GB की स्टोरेज मिलती है जबकि Vivo V21 5G में दो वेरियंट देखने को मिलता है जिसमें 128GB 256GB स्टोरेज मिल जाती है Expandable Memory दोनों फोन में अप्टु 1TB है Operating System दोनों फोन में Android V11 देखने को मिलती है Battery Light Ne 5G में 4250MH जबकि Vivo V21 5G में 4000MH देखने को मिलती है अई अब Main Feature को देखते है Colors की बात करें तो Light Ne 5G में 4 Colors जबकि Vivo V21 5G में 3 Colors आप्शन मिलते है सब Information देखने के बाद बात करें Price की तो Light Ne 5G में 2 Variant देखने को मिलते है जो की 6 GB RAM 128 GB Storage के साथ 26,999 रूपीज 8 GB RAM 128 GB Storage के साथ 28,999 रूपीज में मिल जाता है वही अगर बात करें Vivo V21 5G की तो उसमें 2 Variant देखने को मिलते हैं जो की 8 GB RAM 128 GB Storage के साथ 29,990 रूपीज 8 GB RAM 256 GB Storage के साथ 32,990 रूपीज में मिलते है दोस्तों अब बात करते हैं Price and Cons यानि की फायदे और नुकसान की तो दोनों फोन में 6 फायदे और 3 नुकसान देखने को मिलता है finally बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है Main Camera में दोनों फोन सेम ही है Front Selfie Camera में दोनों फोन सेम ही है Performance में Light NE 5G आगे है दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy S25 5G है जो की 47,999 रुपे में मिलता है दुसरा Realme 8S 5G है जो की 19,999 रुपे में मिलता है तीसरा Realme GT Master Edition 5G है जो की 25,999 रुपे में मिलता है और लास्ट कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें Motorola H20 Fusion है जो की 22,999 रुपीज में मिलता है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना